A very special good afternoon to all of you. स्वागत है आपका हमारे चैनल Study With Abhimaan में। तो आज मैं आप लोगों के लिए Polytechnic Entrance Exam 2020 के लिए Chemistry का एक टेस्ट लेकर आया हूँ। तो जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को सुबह ही अपने चैनल के कम्युनिटी टैब पर बता दिया था कि आज दोपहर में आप लोगों का Chemistry का टेस्ट होने वाला है, और साथ ही साथ मैंने आपको टॉपिक भी बता दिया था कि किस टॉपिक से रिलेटेड आप लोगों का टेस्ट होने वाला है। तो आज के हमारे टेस्ट का टॉपिक क्या है? धातु और उनके अयस्क। यानी आज के इस टेस्ट में मैं आप लोगों से धातु और उनके अयस्कों से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछने वाला हूं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे यहाँ पे टोटल 14 क्वेश्चंस पूछूंगा। तो जैसे मैं आप लोगों से क्वेश्चंस पूछूं वैसे ही आपको यहाँ पे क्वेश्चंस के आंसर्स करने हैं, और जब वीडियो फिनिश हो जाएगी तो लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके टोटल 14 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं। और मैं जैसे आप लोगों से क्वेश्चंस पूछूंगा उसके 15 या 20 सेकंड बाद मैं आप लोगों को उन क्वेश्चंस के आंसर्स बता दूंगा, जिससे आप अपने आंसर्स को मैच करवा पाएंगे। और मैं आप लोगों को बता दूं कि धातु और उनके अयस्क से रिलेटेड मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, जहां पे मैंने आपको सभी चीज़ें डिटेल में बताई हुई हैं। तो उसी टॉपिक से रिलेटेड आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से एक क्वेश्चंस पूछने वाला हूं। तो चलिए फिर टेस्ट को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का हमारा यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया है। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, ये आज का आपका यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है। तो मैंने यहाँ पे आप लोगों से क्वेश्चन पूछा कि सिनेबार किसका अयस्क है। आपको यहाँ पे बताना है कि सिनेबार किसका अयस्क है, और चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। तो सबसे पहले आप इस क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश कीजिए, फिर उसके बाद मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा। तो तब तक मैं आपको यहाँ पे ऑप्शंस पढ़ के बता देता हूँ। ऑप्शन ए दिया है पारे का, ऑप्शन बी दिया है कॉपर का, ऑप्शन सी दिया है लेड का, और ऑप्शन डी दिया हुआ है जिंक का। अब यहाँ पे पारे का लिखा हुआ है, तो पारे को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एच जी से रिप्रेजेंट करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। फिर यहाँ पे कॉपर का लिखा हुआ तो कॉपर को हम सी यू से रिप्रेजेंट करते हैं। फिर लिखा है लेड का, तो लेड को हम पी बी से रिप्रेजेंट करते हैं, और लिखा है जिंक का, तो जिंक को हम जेड एन से रिप्रेजेंट करते हैं। ये मैंने आपको क्यों बताया, तो ये जो आपका क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपका UP Polytechnic Entrance Exam 2017 में ऑलरेडी एक बार पूछा जा चुका है। और जब 2017 के एंट्रेंस एग्जाम में आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा गया था तो आपके ऑप्शंस इस फॉर्म में दिए हुए थे, यानी H G, C U, P B और जेड एन इस फॉर्म में आपके ऑप्शंस दिए हुए थे। तो इसीलिए मैंने आपको ये यहाँ पे डिटेल में बता दिया, क्योंकि जब आपके एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो क्वेश्चंस में छोटे-मोटे चेंजेस कर दिए जाते हैं जिससे आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसीलिए मैंने आपको यहाँ पे ये भी लिख के बता दिया ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो सिनेबार किसका अयस्क है, इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी पारे का है। और पारे को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एच जी से रिप्रेजेंट करते हैं। ध्यान रखिएगा, आपको ऑप्शन में पारा भी लिखा हुआ मिल सकता है और एच जी भी लिखा हुआ मिल सकता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। तो सिनेबार किसका अयस्क है, पारे का है। पारे को हम एच जी से रिप्रेजेंट करते हैं। आशा करता हूँ यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने आंसर करेक्ट जरूर दिया होगा। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेकेंड। तो क्वेश्चन नंबर सेकेंड मैंने आपसे यहाँ पे पूछा कि विलेमाइट किस धातु का अयस्क है। क्वेश्चन क्या है कि विलेमाइट किस धातु का अयस्क है। तो चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को देख रहे होंगे। तो सबसे पहले आप इस क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश कीजिए, तब तक मैं आपको यहाँ पे ऑप्शंस पढ़ के बता देता हूँ। तो ऑप्शन ए आपका दिया है मैंगनीज, ऑप्शन बी दिया है कैल्शियम, ऑप्शन सी दिया है जिंक और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। अब यहाँ पे मैंगनीज लिखा हुआ है तो मैंगनीज को हम एम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, कैल्शियम को सी ए से रिप्रेजेंट करते हैं, जिंक को जेड एन से रिप्रेजेंट करते हैं। ये ध्यान रखिएगा, आपको ऑप्शंस में ये भी लिखा हुआ मिल सकता है, ठीक है, इसीलिए मैं आपको यहाँ पे पहले ही बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो चलिए अब मैं आपको इसका करेक्ट आंसर बता देता हूँ कि विलेमाइट किस धातु का अयस्क है। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी जिंक, यानी जेड एन, ये आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। विलेमाइट किस धातु का अयस्क है, जिंक का है। ऑप्शन सी ये आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। और मैं आशा करता हूँ यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट जरूर दिया होगा, क्योंकि ये टॉपिक मैंने आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा दिया है और मैंने आप लोगों से कई बार कहा है कि अपना रिवीजन जरूर किया कीजिए। अगर रिवीजन नहीं करेंगे तो जो क्वेश्चन आपको आता रहेगा वो क्वेश्चन आप एंट्रेंस एग्जाम में गलत करके आएंगे। तो रिवीजन जरूर किया कीजिए, ये आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो ऑप्शन सी आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड है। तो मैंने आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा कि मैग्नेटाइट किस धातु का अयस्क है। क्वेश्चन क्या है कि मैग्नेटाइट किस धातु का अयस्क है। तो चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। तो सबसे पहले आप इस क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश कीजिए, तब तक मैं आपको ऑप्शंस यहाँ पे पढ़ के बता देता हूँ। ऑप्शन ए आपका दिया है जिंक का, ऑप्शन बी एल्यूमिनियम का, ऑप्शन सी कैल्शियम का और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। अब यहाँ पे जिंक लिखा हुआ, जिंक को जेड एन से रिप्रेजेंट करते हैं, एल्यूमिनियम को हम ए एल से रिप्रेजेंट करते हैं, कैल्शियम को सी ए से रिप्रेजेंट करते हैं। इस फॉर्म में भी आपको यहाँ पे ऑप्शंस लिखे हुए मिल सकते हैं, इसलिए मैं आपको यहाँ पे पहले ही बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो चलिए अब मैं आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बता देता हूँ कि मैग्नेटाइट किस धातु का अयस्क है। तो यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी इनमें से कोई नहीं। तो फिर मैग्नेटाइट किस धातु का अयस्क है? जो मैग्नेटाइट होता है वो लोहे का अयस्क होता है, ध्यान रखिएगा। तो आपको ऑप्शन में यहाँ पे जिंक लिखा हुआ मिल रहा है, एल्यूमिनियम मिल रहा है, कैल्शियम मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे लोहा तो कहीं लिखा ही नहीं हुआ है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, यानी इनमें से कोई नहीं। तो जो मैग्नेटाइट है ये लोहे का अयस्क होता है और लोहे को हम एफ ई से रिप्रेजेंट करते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। आपको ऑप्शन में एफ ई लिखा हुआ मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ऑप्शन में आपका लोहा दिया नहीं हुआ था और जो मैग्नेटाइट है ये किस धातु का अयस्क होता है? लोहे का होता है, ध्यान रखिएगा। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर मैंने आपसे यहाँ पे पूछा कि पायरोलुसाइट किस धातु का अयस्क है। क्वेश्चन क्या है आपको यहाँ पे बताना है कि पायरोलुसाइट किस धातु का अयस्क है। तो चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को यहाँ पे दिख रहे होंगे। तो सबसे पहले आप अपना आंसर यहाँ पे करने की कोशिश कीजिए, तब तक मैं आपको यहाँ पे ऑप्शंस पढ़ के बता देता हूँ। तो यहाँ पे ऑप्शन ए आपका दिया है मैंगनीज का, ऑप्शन बी दिया है सोडियम का, ऑप्शन सी दिया है लेड का और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। अब यहाँ पे मैंगनीज लिखा हुआ है, मैंगनीज को हम एम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, सोडियम को एन ए से रिप्रेजेंट करते हैं, लेड को पी बी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ऐसे भी आपको ऑप्शंस लिखे हुए मिल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो चलिए अब मैं आपको इसका करेक्ट आंसर बता देता हूँ कि पायरोलुसाइट किस धातु का अयस्क है। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी मैंगनीज का एम एन, ये आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो पायरोलुसाइट है किस धातु का अयस्क है? मैंगनीज का है और मैंगनीज को हम एम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। ऑप्शन ए आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आशा करता हूं कि मैक्सिमम लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट जरूर दिया होगा, क्योंकि ये टॉपिक मैंने आपको बहुत पहले ही पढ़ा दिया हुआ है। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फाइव।
तो क्वेश्चन नंबर फाइव मैंने आपसे यहाँ पे पूछा कि स्कोनाइट किस धातु का अयस्क है। ये क्वेश्चन तो मैंने आप लोगों से कुछ दिन पहले टेस्ट में ही पूछा हुआ था। क्वेश्चन क्या है कि स्कोनाइट किस धातु का अयस्क है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। तो सबसे पहले आप अपना आंसर यहाँ पे करने की कोशिश कीजिए, तब तक मैं आपको यहाँ पे ऑप्शंस पढ़ के बता देता हूँ। ऑप्शन ए आपका दिया है सिल्वर का, ऑप्शन बी तांबे का, ऑप्शन सी लिथियम का और ऑप्शन डी दिया है पोटेशियम का। अब यहाँ पे लिखा हुआ है सिल्वर, सिल्वर को हम एजी से रिप्रेजेंट करते हैं, ध्यान रखिएगा किससे, एजी से रिप्रेजेंट करते हैं। तांबे को सीयू से रिप्रेजेंट करते हैं, लिथियम को एल आई से रिप्रेजेंट करते हैं और पोटेशियम, पोटेशियम को हम के से रिप्रेजेंट करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। मैक्सिमम स्टूडेंट्स पोटेशियम में कंफ्यूज हो जाते हैं और वो पी लिख देते हैं, ध्यान रखिएगा पी नहीं होता है, के होता है। पोटेशियम को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, के से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आपको ऑप्शंस इस फॉर्म में भी लिखे हुए मिल सकते हैं, इसीलिए मैंने आपको ये यहाँ पे लिख के बता दिया है। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो चलिए अब मैं आपको इसका करेक्ट आंसर बता देता हूँ कि स्कोनाइट किस धातु का अयस्क है। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी पोटेशियम का। ये आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा और पोटेशियम को हम के से रिप्रेजेंट करते हैं, आपको के लिखा हुआ मिल सकता है, ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। तो स्कोनाइट किस धातु का अयस्क है, पोटेशियम का है, पोटेशियम को हम के से रिप्रेजेंट करते हैं। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका यहाँ पे दिया हुआ है कि सिल्वाइन किस धातु का अयस्क है। ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों से एक महीने पहले ही पूछा हुआ था, टेस्ट में ही आप लोगों से पूछा हुआ था। तो आशा करता हूं कि मैक्सिमम लोग इस क्वेश्चन के आंसर को करेक्ट जरूर करेंगे। क्वेश्चन क्या है कि सिल्वाइन किस धातु का अयस्क है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। तो यहाँ पे मैं आपको ऑप्शंस पढ़ के बता देता हूँ। ऑप्शन ए दिया है silver, option B calcium, option C दिया है पोटेशियम और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले आप लोग अपना आंसर यहाँ पे करने की कोशिश कीजिए। सिल्वर को हम एजी से रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पे लिखा है कैल्शियम को सी ए से रिप्रेजेंट करते हैं, पोटेशियम को के से रिप्रेजेंट करते हैं और लास्ट ऑप्शन आपका दिया है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो चलिए अब मैं आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बता देता हूँ। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी पोटेशियम। सिल्वाइन किस धातु का अयस्क है? पोटेशियम का है और पोटेशियम को हम के से रिप्रेजेंट करते हैं। और मैक्सिमम स्टूडेंट्स क्या करते हैं, क्वेश्चन को पढ़ते हैं, यहाँ पे लिखा है सिल्वाइन और तुरंत टिक कर देते हैं सिल्वर पर और आंसर कर देते हैं गलत। तो ध्यान रखिएगा, जो सिल्वाइन है वो पोटेशियम का अयस्क होता है, ना कि सिल्वर का। नाम आपको एक जैसा यहाँ पे लग रहा होगा, इसीलिए आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन जो सिल्वाइन है वो किस धातु का अयस्क है? पोटेशियम का है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी ये आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आशा करता हूँ यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर करेक्ट जरूर किया होगा। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो question number seven most important question है, ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि कैसिटेराइट किस धातु का अयस्क है। आपको बताना है कि कैसिटेराइट किस धातु का अयस्क है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे, तो मैं यहाँ पे ऑप्शंस आपको पढ़ के बता देता हूँ, तब तक आप अपना आंसर कीजिए। ऑप्शन ए दिया है टिन का, ऑप्शन बी दिया है लिथियम का, ऑप्शन सी कॉपर का, ऑप्शन डी दिया है लोहे का। तो यहाँ पे टिन लिखा हुआ है, टिन को हम रिप्रेजेंट करते हैं एस एन से, ध्यान रखिएगा। लिथियम लिखा है, लिथियम को एल आई से रिप्रेजेंट करते हैं। फिर इसके बाद लिखा है कॉपर, कॉपर को सी यू से, और फिर लिखा है लोहे का, लोहे को हम एफ ई से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आपको ऑप्शंस इस टर्म में भी लिखे हुए मिल सकते हैं, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे लिख के बता दिया है। और यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो चलिए अब मैं आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बता देता हूँ कि कैसिटेराइट किस धातु का अयस्क है। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी टिन का है, और टिन को हम एस एन से रिप्रेजेंट करते हैं। ऑप्शन ए आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी टिन का, और टिन को हम रिप्रेजेंट करते हैं एस एन से। तो ये क्वेश्चन आपका इस बार के एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी 2020 के एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछा जा सकता है, तो इसको प्रिपेयर जरूर कर लीजिएगा। और आशा करता हूं कि मैक्सिमम लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट जरूर दिया होगा। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या है कि एजुराइट किस धातु का अयस्क है। आपको यहाँ पे बताना है कि एजोराइट किस धातु का अयस्क है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। तो सबसे पहले आप इस क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश कीजिए, तब तक मैं आपको यहाँ पे ऑप्शंस पढ़ के बता देता हूँ। ऑप्शन ए आपका दिया है एल्यूमिनियम का, ऑप्शन बी दिया है कॉपर का, ऑप्शन सी दिया है लेड का, और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। देखिए यहाँ पे लिखा है एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम को हम ए एल से रिप्रेजेंट करते हैं, कॉपर को सी यू से और लेड को पी बी से। ठीक है, ये मैं आपको बार-बार लिख के इसलिए बता दे रहा हूँ क्योंकि आपको ऑप्शंस ऐसे भी लिखे हुए मिल सकते हैं। तो जो एजोराइट होता है ये किस धातु का अयस्क होता है, तो उसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कॉपर। ये आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी सी यू का होता है, ये ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे एजोराइट लिखा हुआ तो आपको एजोराइट का फॉर्मूला भी पता होना जरूरी है। आपसे इसका केमिकल फॉर्मूला भी पूछा जा सकता है एजोराइट का। तो इसका केमिकल फॉर्मूला मैंने आपको कई बार बताया है एजोराइट का, एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूँ कि एजोराइट का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है। तो इसका केमिकल फॉर्मूला होता है two C U C O three dot C U O H का होल ट्वाइस होता है। यहाँ पे टू लिखा जाता है नीचे, इसको हम क्या पढ़ते हैं, ट्वाइस पढ़ते हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये होता है एजोराइट का फॉर्मूला, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। फॉर्मूला क्या है, two C U C O three dot C U O H का होल ट्वाइस। तो इसको भी याद कर लीजिएगा, आपसे सीधे सीधे फॉर्मूला पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कॉपर का। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन, ये भी क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी कराया है, टेस्ट में ही मैंने आप लोगों से पूछा था। क्वेश्चन क्या है कि सेरोसाइट किस धातु का अयस्क है। क्वेश्चन है यहाँ पे कि सेरोसाइट किस धातु का अयस्क है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। तो सबसे पहले आप अपना आंसर करने की कोशिश कीजिए, तब तक मैं आपको यहाँ पे ऑप्शंस पढ़ के बता देता हूँ। ऑप्शन ए दिया है पोटेशियम का, पोटेशियम को हम के से रिप्रेजेंट करते हैं। ऑप्शन बी दिया है लेड का, लेड को हम पीबी से रिप्रेजेंट करते हैं। ऑप्शन सी दिया है कैल्शियम का, कैल्शियम को हम सी ए से रिप्रेजेंट करते हैं। और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो चलिए अब मैं आपको इसका करेक्ट आंसर बता देता हूँ, आखिर आपका इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा। तो आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी लेड का, यानी पीबी, ये आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेरोसाइट किस धातु का अयस्क है, लेड का है, पीबी का है, ध्यान रखिएगा। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन बहुत ही अच्छा है। क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि ग्लोबेराइट किस धातु का अयस्क है। क्वेश्चन क्या है कि ग्लोबेराइट किस धातु का अयस्क है। चार ऑप्शंस आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को देख रहे होंगे। तब तक सबसे पहले आप लोग अपना आंसर करने की कोशिश कीजिए, तब तक मैं आपको यहाँ पे ऑप्शंस पढ़ के बता देता हूँ। तो ऑप्शन ए दिया है टिन का, टिन को हम एस एन से रिप्रेजेंट करते हैं। ऑप्शन बी दिया है मैंगनीज का, मैंगनीज को एम एन से रिप्रेजेंट करते हैं। ऑप्शन सी दिया है जिंक का, तो जिंक को जेड एन से, और ऑप्शन डी दिया है सोडियम, यानी सोडियम को हम एन ए से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आपको ऑप्शंस ऐसे भी लिखे हुए मिल सकते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि ग्लोबेराइट किस धातु का अयस्क है, और यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो चलिए अब मैं आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बता देता हूं। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी सोडियम का। जो ग्लोबेराइट है किस धातु का अयस्क है, सोडियम का है, सोडियम को हम एन ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। तो आशा करता हूँ यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट जरूर दिया होगा। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 11। तो क्वेश्चन नंबर 11 आपसे पूछा गया है कि कोरंडम किस धातु का अयस्क है। आपको यहाँ पे बताना है कि कोरंडम किस धातु का अयस्क है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। तो सबसे पहले आप इस क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश कीजिए, तब तक मैं आपको यहाँ पे ऑप्शंस पढ़ के बता देता हूँ। ऑप्शन ए दिया है सोडियम का, सोडियम को एन ए से रिप्रेजेंट करते हैं। ऑप्शन बी जिंक, जिंक को हम जेड एन से रिप्रेजेंट करते हैं। ऑप्शन सी एल्यूमिनियम का यानी ए एल से रिप्रेजेंट करते हैं इसको। और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले आप अपना आंसर करने की कोशिश कीजिए और ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो चलिए अब मैं आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बता देता हूँ। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एल्यूमिनियम यानी ए एल, ये आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोरंडम किस धातु का अयस्क है? एल्यूमिनियम का है, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 12। तो क्वेश्चन नंबर 12, ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों से ऑलरेडी दो बार पूछा हुआ है, तो आशा करता हूं कि आज सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट जरूर देंगे। क्वेश्चन क्या है कि स्पोड्यूमीन किस धातु का अयस्क है। आपको यहाँ पे बताना है कि स्पोड्यूमीन किस धातु का अयस्क है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। ऑप्शन ए दिया है कॉपर का, कॉपर को हम सी यू से रिप्रेजेंट करते हैं। ऑप्शन बी दिया है लेड का, लेड को हम पीबी से रिप्रेजेंट करते हैं। ऑप्शन सी कैल्शियम का, सी ए से रिप्रेजेंट करते हैं। और ऑप्शन डी दिया है लिथियम का, लिथियम को एल आई से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो ये भी मैंने यहाँ पे लिख दिया हुआ है। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो चलिए अब मैं आपको इसका करेक्ट आंसर बता देता हूँ। इसमें आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो स्पोड्यूमीन किस धातु का अयस्क है, तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी लिथियम का, एल आई, ये आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट जरूर दिया होगा और जिसने करेक्ट नहीं दिया इसका मतलब वो अपना रिवीजन नहीं करता है। मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ कि रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। अगर रिवीजन नहीं करेंगे, जो पुरानी चीज़ें आप लोगों ने पढ़ी हैं वो भूल जाएंगे और फिर जब आप एंट्रेंस एग्जाम अपना देने जाएंगे तो जो क्वेश्चन आपको आता रहेगा उसको भी आप गलत करके आएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। तो अपना रिवीजन जरूर किया कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number thirteen. Question number thirteen ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है यहाँ पे कि क्रायोलाइट किस धातु का अयस्क है। आपको बताना है कि क्रायोलाइट किस धातु का अयस्क है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। ऑप्शन ए आपका दिया है मैग्नीशियम का, मैग्नीशियम को एमजी से रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग। जिंक का दिया है तो जिंक को जेडन से रिप्रेजेंट करते हैं, एल्यूमिनियम को एल से, और इनमें से कोई नहीं यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अपना आंसर कर लिया होगा। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बता देता हूँ कि क्रायोलाइट किस धातु का अयस्क है। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी एल्यूमिनियम का, और एल्यूमिनियम को हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे लिखा हुआ है क्रायोलाइट, तो क्रायोलाइट का फॉर्मूला भी आप लोगों से डायरेक्ट पूछा जा सकता है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो क्रायोलाइट इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, मैंने आपको कई बार बताया है, एक बार फिर से बता देता हूँ। क्रायोलाइट का फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका फॉर्मूला होता है N A three A L F six, ये होता है इसका फॉर्मूला, ध्यान रखिएगा, याद कर लीजिएगा, आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिख दिया हुआ है, इससे पहले भी मैंने आपको कई बार बताया हुआ है और मैक्सिमम लोगों को याद भी होगा, ठीक है। आपसे क्रायोलाइट का फॉर्मूला पूछा जा सकता है। अब चलिए देखते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14। तो क्वेश्चन नंबर 14 आपका यहाँ पे है कि निम्न में से लोहे का अयस्क है। आपको यहाँ पे बताना है कि निम्न में से लोहे का अयस्क है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। तो आपसे क्वेश्चंस ऐसे भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। जैसे अभी तक हम लोगों ने जितने क्वेश्चन सॉल्व किए वहां पे आपको, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपसे पूछा गया था कि क्रायोलाइट किस धातु का अयस्क है, यानी अयस्क का नाम आपको यहाँ पे दिया हुआ होता है, ठीक है। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको इस क्वेश्चन में अयस्क का अयस्क का नाम पहले से दिया हुआ है, लेकिन जो क्वेश्चन नंबर 14 है यहाँ पे आपसे क्या पूछ लिया गया है कि निम्न में से लोहे का अयस्क है, यानी यहाँ पे आपको धातु का नाम दे दिया गया है, आपको बताना है इन चार ऑप्शंस में से कि कौन सा लोहे का अयस्क है, ठीक है। तो ऐसे भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चार ऑप्शंस आपको दिए गए। ऑप्शन ए आपका दिया है limestone, option B bauxite, option C दिया है सिडेराइट और ऑप्शन डी दिया है क्रोमाइट। तो सबसे पहले आप इस क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश कीजिए। और मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पे मैंने आज आपको टोटल 14 क्वेश्चन कराए हुए हैं। ये सभी क्वेश्चंस आप लोगों के मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। और अयस्क और धातु से रिलेटेड बात की जाए तो यहाँ से आप लोगों के कई क्वेश्चंस बन सकते हैं। अगर टोटल क्वेश्चन की बात की जाए तो कम से कम आपके 30 से 32 क्वेश्चन बनेंगे अगर आप यहाँ पे क्वेश्चंस बनाना चाहेंगे तो। आज की इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे टोटल 14 क्वेश्चन करा रहा हूँ। अगर आप इसका पार्ट 2 चाहते हैं, ठीक है, तो कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं पार्ट 2 भी आप लोगों को करवा दूंगा। वहां भी मैं करीब थर्टीन से फोर्टीन क्वेश्चन ऐड कर लूँगा और आप लोगों से पूछूंगा, आप लोगों का टेस्ट भी हो जाएगा, प्रैक्टिस भी हो जाएगी और साथ ही साथ आप लोगों को क्वेश्चंस भी अच्छे से याद हो जाएंगे। और फिर इस टॉपिक से अगर आपके एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इससे बाहर आपसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे सभी लोगों ने क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर कर लिया होगा, तो मैं आपको इसका करेक्ट आंसर बता देता हूँ कि निम्न में से लोहे का अयस्क कौन सा है आखिर चारों ऑप्शंस में से। तो आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी सीडेराइट, ये आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सीडेराइट, ऑप्शन सी आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मैक्सिमम लोगों ने आंसर करेक्ट जरूर दिया होगा, मैं यही आशा करता हूँ। तो इसी के साथ आप लोगों का यहाँ पे टेस्ट कंप्लीट हो जाता है। तो अगर आप इसका पार्ट टू चाहते हैं, ठीक है, धातु और उनके अयस्क से रिलेटेड आप पार्ट टू चाहते हैं इसका, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि आपके टोटल फोर्टी फोर्टीन क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं, ठीक है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आज की इस वीडियो में आप लोगों को कोई बात नहीं समझ में आई हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल Study With Abhimaan को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.